जैहिन दोस्तो कैसे हो आप मैं हूँ विर्जी मेगवन सी डिस्टेंसे चैनल में आप सभी का सागत करता हूँ Welcome to Mumbai, Mumbai में आप सभी का सागत है मैं Mumbai गुमने की शुरुआत करता हूँ विगना हर्ता स्री कणिश जी के दर्शन से इसलिए अभी मैं जा रहा हूँ दादर वेस्टर्न ट्रेलो स्टेशन से सिद्धी विनायक टेंपल की और रास्ते में इस छोटा सा हनमान जी का मंदीर भी पड़ता है हनमान जी के दर्शन करने के बाद हम आगे बढ़ते हैं गनेश्ची के मंदीर की दरफ विगना हर्ता पारवती पुत्र स्री गनेश्ची का मंदीर बाहर से कुछ ऐसा दिख रहा है अभी बाहर का कुछ नजारा ऐसा है चलो अब चलते हैं मंदिर के अंदर और विद्न हर्ता के दर्शन करते हैं बाहर के साइड आपको प्रशाद फूल की दुकाने बहुत सरी मिल जाएगी और मंदिर के अंदर प्रविश करते हो तभी आपको अपने जूते चपल और अपने सपास अगर कुछ सामान वगरा हैं तो उसके लिए लोकर की सुविदा भी आपको यहाँ पे मिल जाएगी मंदिर में कैमेरा एलाउड नहीं है तो शायद मैं आपको अंदर का वीडियो नहीं दिखा पाऊंगा लेकिन मेरे से जितना होगा उतना मैं आपको शूट करके विद्ण हर्ता के दर्शन करवाऊंगा कई दर्शन कर्के दर्शन कर्वाऊंगा कर दो कर दो बहुत ही अच्छे दादा गनेश्ची के हमने दर्शन कर लिए हैं अभी हम आगे बढ़ते हैं पारत रत्न स्री डॉक्टर बाबा साथ आमबेडेकर की समाधिस्तल की और अभी मैं पहुंच गया हूँ जहाँ पे बाबा साथ आमबेडेकर का समाधिस्तल बनाया गया है और बाहर का नजारा कुछ ऐसा है और यहां से आपको अरब सागर का विव यान कि बांदरा वरले शिलिंग पे आपको यहां से देख जाएगा 6 दिसंबर 1956 को जब बाबा साथ का देहान नई दिल्ली में हुआ था तब उनका पार्थिव सरिट यहां पे मुंबई स्तित दादर पच्चिम में लाया गया था और यहां पे उनका अंतिम सिन्सकार किया गया था और इसी जगह पे बाबा साथ की याद में सांत्ली का जो स्थूप है उस स्थूप का धांचा या पे बनाया गया है और इस फांड को चेतन्य भूमी के नाम से जाना जाता है चतन्य भूमे में एक अमर जोद भी मौजूद है और अमर जोद के बाजू में एक बड़ा सा असोक स्थम भी मौजूद है पार की और एक छोटा सा और भी गार्डन है वहाँ पे भी हम थोड़ा सा सेर कर लेते हैं कर दोड़ा सेर के हम एक बाजूद है बाँ कर दोने बाद कि आबाद कुछी आ राद है दो पास राद राद के रहा राद कर दो लगा साही बाद कर दो कुछी आध करका राद करेदा रहा है इतना गूनने के बाद अभी मुझे थोड़ा रेलो स्टेशन पे थोड़ा कुछ काम था इसलिए मैं मुंबई के सेंटर रेलो स्टेशन पे आ गया सेंटर रेलो स्टेशन पे मेरा काम खतम करने के बाद अभी मैं जा रहा हूँ हाजी अली दर्गा की और यह हाजे लिदर्गा जाने का रास्ता है यहाँ से हाजे साथ के कबर यानिकी समाती के लिए आप चादर वगेरा भी ले सकते हो यह चोटा सा संक्रा रास्ता है जो कि दर्गात की और आगे बढ़ता है दोने साइड आप देख सकते हो और अब सागर का पानी आपको देख रहा होगा मेरे साथ मेरा छोटा भाई भी मौजूद है जो कि इस पार मुंबई गुमने के लिए आया है उसके मन में बहुत ही लालसा थी कि मुंबई सीटी कैसा है उसे एक बार देखना था इसलिए मैं उसको एक बार साथ ले आया पिछले चार साल से में देख रहा हूँ हाजी साथ की जो दरगा है वो अंडर कंट्रक्शन में ही है पताने इस दरगा का काम कब तब खतम होगा दरगा के तीछे की साथ का खमुद्र का मजारा बहुत की प्यारा और सुंबर में है यहाँ पर आप उतना क्वालेटी टाइम स्टेंट कर सकती है क्या जो क्या जो nhân अजडा अजी ज्ड़ीक क्या बार आपक है दोल्चल एrez जो खजिए आरे रहीं से अजड गूडीक क्या रहा है थिए कि थे अजिन अजय को रिखिया है मैं आज़े अलिए गरुदरों आज़ी है आ ए गिल्सात दर्गां पे मैंने दर्शन बहुत इंचिति है अब जब में आपने दर्शन करने बाद तीशे की साइड समुढ़ पिनारे थोड़े सांती से तो तो अपने बहुत ही अच्छी जानकारी मुंबे के बारे में बताई तो ज्याने सवर जी कैसे हो आ रहे हैं और आप यहां पर आजियरली दर्गा पर दर्शन करने के लिए आए कैसा लगा आपके बहुत अच्छा है बहुत बहुत मैंने सब्सक्राइब और मैं हमेशा आते रहता है और अभी बहुत ब्लॉगिंग कर रहा हूं तो आज मैं एक्स्प्लोर के यहां पर की और यहां पर चीज हो रही है होने वाली है यहां पर पूरा कोश्टल रूड हो रहा है यह तीन-चार सालों में पूरा चल रहा है काम अभी बस एक देड़ साल में पूरा कंप्रिटली हो जाएगा पहले यहां पर ऐसा कुछ नहीं था तो पूरा सीन दीखता था अभी उतना सीन दीखने रहे तो खाली जो पीछी दि आदिवर्तन देखेगा आपके नांसर जैसे मुझे मुझे मालूम कोड़ा है कि आप मुस्लमान की दर्गाव है तो आपको कुछ अंदर कुछ ऐसा अनुबह हुआ या कुछ दर्म के रिलेटेड रासा कुछ हुआ ऐसा कुछ है नहीं यहां पर हरको हाते रहता है सब उपर वाले के दुबहर रहती है तो यहां पर यहां पर हिंदू ही वह यहां पर हुआ और आशिरवाद लेता है आप कोई भी रहो आप आप कर सकते हैं और साथ ही में आप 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 साकते हो तो यहां से दो तीन मेंट के दूरी पर मालक्षमी टेम पर है वही पर ज़रूर जाना और आप मालक्षमी स्टेशन से मैंने जैसे बताए ता आपको भी पहले कि दस मिट वाकिंट डिस्टन्स पे बहुत इजी आप आ सकते मुंबई आते हो तो तो चले और आप जो आजेली रगाए तो बहुत सालों से उसका जो चुन्सक्रिक्शन काम चल रहा है आपको क्या लगता है आने वाले किसने वाले कि इसका काम अभी दो साल लगे कि अचारा ज आजेली अब आस्तर्म नहीं दुब़ा है इतना वारिष होता है मुंबई में आप सबको पता है असे मैं बताया कि 1470 पे पुला है वे घैल में पता नहीं है तो जैसे कहा जाता है कि जब अधियली साब को धर्म प्रचार करने तो पूहेत हो गया वेख से अंडु ने अज़की फार्टिश को बहा कि अगर मेरा दियान हो जाता है। तो मेरे पार्टिश को पहीं पहुत हैं तो बहा हैं। अज़की में चर्ड़र में मेरे अशे। मुंबाइ के बताना चाहेंगे मुंबाइ में आने के लिए बहुत सब्सक्राइब अगर आपको मार्केट एक्स्प्लॉर करने तो प्रॉफर्ट मार्केट भी बहुत अच्छा है वहां पे बहुत अपको जैसे यहां पर एक खेमस मंदिर भी अंबर नातमी शिव मंदिर है वहां पर जा सकते हो सबसे मार्केट भी बात की ज़या तो कौन सा प्रिस्ट रहता है सबसे बस मार्केट बोल तो कि आप कुछ बोल नहीं सकता है यहां पर लगता है और सबसे बड़े चोर मार्केट के पास उदर आपको मिल जाएगा बहुत वहां से एक किलोमटर्ट दूर है दस मीट के अंदर आप अकर पैदर चलके जाओ को तो मिल जागा या तो दस रुपे मीट एक्सी वाल आपको छोड़ देगा चोर मार्केट हर फैर्डे को मॉर्निंग में लगता है और को ग्याने सवर जी आपसे बाहत करके बहुत ही अच्छा लगा आपके चैनल का नाम क्या है मेरे चैनल का नाम है अम्रातीचा पुर्गा प्लीज सब्सक्राइब मी तो यूविल एक्स्पर्शो मच फिंग्स इन वाज चैनल आए जैने सब्सक्राइब को तो दर्गापी माधा टेक्नी के बाद अभी में जा रहा हूं महा लक्समी मंदिर की रहा हूं तो यहां पर भी आपको जैसे मंदिर के आसपास बहुत सारी प्रशाद वगएरा की दुकाने होती है बसे यहाँ पे भी बहुत सी प्रशाद फूल वगएरे की दुकान आपको मिल जाएगी यहाँ से आप माता के लिए प्रशाद वगएरा ले शक्ति होगे महादेवी महालक्ष्मी के दर्शन कर लिये है और अभी हम मंदिर के बाहर निकले है बाहर की साइट निकलते हैं हमें एक डोसे की दुकान दीख गई और वहाँ पे चार फीट का बड़ा सा डोसा हमें दीखा तो हमें वैसे भी भूग लगी हुई थी तो मेरे साथ मेरा छोटा भाई भी था और मेरा एक यूटीबर भाई जो कि हमें हजियली दरगाह पे मिले थे वो भी साथ में थे तो उन्होंने कहा चलो हम चार फूट का डोसा खाते हैं और हमारा चार फूट का डोसा रेडी हो रहा है बहुत ही अच्छा बहुत ही कम दाम में चार फूट का डोसा सिर्फ दोसर रुपे में यह आपे मिल रहा है मस्त पेट भरके नास्ता कर लिया है और अभी हम चलते हैं नेक्स्ट डेक्स्टीनेशन की और और हमारा next destination है भारत के अरब पती मुकेश अमबानी जी के घर की तरफ सामने आपको देख रहा है एंटिलिया और एंटिलिया इमारत जो है इसका नाम एटलांटिक महासागर से लिया गया है जो के मुकेश अमबानी जी का निवास्थान है इस इमारत को ऐसे डिजन किया गया है जैसे की आट की तीरता का भी भुकंप आ जाए तो इसकी एक इट भी नहीं हिलेगी इसे 2006 से 2010 तक बनाया गया था यह इमारत 27 मंजीला की है और 117 मीटर उन्ची है 27 मंजीला एंटलिया का दर्शन करने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं अपनी next destination की और जो की है हमारा गिरगाव चौपाटी गिरगाव चौपाटी से कुछ 100 मीटर के अंदर पर यह एक छोटा सा मंदीर है श्री बावूलनात मंदीर जो कि एक बहुती प्राचिन और अधभुत मंदीर है जैसे ही प्रविश्दवार के फितर जाते है वैसे ही गनेश्ची के दर्शन हो जाते है और गनेश्ची के पास एक बड़ा सा संक्के भी दर्शन हो जाते है यहां से नेश्च मंदीर तक जाने के लिए कुछ सेडिया आपको चड़ने पड़ती है तकरिबन सो के आसपास सेडिया होगी अगर आप स्टेर से नहीं जाना चाहते तो यहां पर एक लिफ्ट के भी सुईजा उपलब दें एक रूपया देखे उस लिफ्ट में बैठ के तिन मंजिला मंदीर के और आगे बढ़ सकते हो तीसरी मंजल पर पहुंचने के बाद ऐसा कुछ नजारा आपको देखने को मिलता है कर देखे बाद के बाद के बाद के बाद के दोगा है बाहर से जितना भी मैं आपको दर्शन करवा सकता हूं इतना मैं यहाँ पर आपको दर्शन करवा देता हूं आगे जैसे आप जानते हो कि मंदिर में मॉबाइल वगेरा एलाउड नहीं होते तो मैं आपको अंदर का नजारा नहीं दिखा पाऊंगा लेकिन आप बाहर से यहाँ गिरगाव चौपाटी है जहाँ पर मुंबे के राजा लाल बाक्चा राजा गनेश्ची का विशरजन यहीं पर किया जाता है यहाँ से अब मैं लोकल बस पकड़के गेटवे आफ इंडिया की और आगे बढ़ता हूँ यह है अपना आलिशान गेटवे आफ इंडिया गेटवे आफ इंडिया को भारत का प्रविश्द्वार भी कहा जाता है इस मारक को दिस्टंबर 1911 में ब्रेटिश समराट राजा समराट जोर्ज पंचम और महारानी मेरिक कैम के प्रथम आगमान की याद में बनाया गया था इस मारक का निर्मान 1913 से 1924 तक चला था गेटवे आफ इंडिया की उन्चाई 26 मीटर हैं गेटवे आफ इंडिया के बगल में ताज महल पेलेस और टावर होटल जैसी 5 स्टार होटल भी मजूद हैं गेटवे ताज महल पेलेस और टावर होटल के सामने एक कौन पर खड़ा है जिसे 1903 में बनाया गया था प्रवेश्टवार के मैदान में समारक के सामने मराठा युद्धा नायक शिवाजी की मूर्ती खड़ी हैं जिन्होंने 27 सतापदी में मराठा सामराज्य की स्थापना के लिए मुगल सामराज्य की खिलाफ लड़ाय लड़ी थी इस प्रतिमा का अनावरन 26 चनुरी 1901 को भारत के गणतंत्र दिवस के अवसर पर किया गया था इसने राजा समराठ चौर्ज पंचम की कांचिय प्रतिमा का स्थान ले लिया प्रवेशद्वार के इलाके में दूसरी मूर्ती स्वामी वीवेकानन की है एक भारतिय विक्षू को जिनने पच्चि में वेदान्त और योग जैसे भारतिय दर्शन की सुरुवत और हिंदु दर्मे लाने की एक प्रमुख व्यक्ति के रूप में श्रे दिया जाता है समारक के चारो और पांच गाठ स्थीत है पहला गाठ भाबा परमाणू अनुसंदान के अंदरों के लिए विशेश है जबकि दूसरे और तीसरे का उप्योग वानिचियो नो का संचालन के लिए किया जाता है चोथा बंध है और पांच वा रोयल बॉंबे यॉट कलब के लिए विशेश है दूसरा और तीसरा काठ परियटनों के लिए तारापूरी गुफाओं तक पहुंचने का सरुवाती बिंदु है जो समारक से नाव द्वारा पचास मिनिट की दूरी पर स्थीत है दारापूरी गुफाओं भारत में मुंबई के गेटवे अफ इंडिया से लगबग 12 किलोमेटर दूर स्थीत एक स्थाल है जो अपनी कलात्मक गुफाओं के कारण प्रसीद है यहां कुल साथ गुफाओं हैं मुख्य गुफाओं में सबी स्थामबे जिसमें सीव को कई रूपों में उकेरा गया है पाडियों को काट कर बनाई गई ये मुर्तिया दक्षिन भारतियों मुर्तिकला से प्रेरी थें और धारापुरी गुफाओं को एलेफंटा क्याव के नाम से चाना जाता है ताज महल होटल की मुख्य इमारत का निर्मान इंडो सर्केनिक चेली में टाटा द्वारा करवाया गया था तदा इसे पहले बार 16 दिसमबर 1903 में खोला गया था ताज महल प्यलेस होटल में 560 कमरे और 44 चुट मुझूद है गेटवे अफ इंडिया और ताज महल होटल के अच्छे से नजारे देखने के बाद अभे मैं आगे बढ़ रहा हूँ मरेंड ड्राइव की और दोपर के तीन बजे का कुछ नजारा मरेंड ड्राइव पे कुछ ऐसा है अगर साम के वक्त यहाँ पे आ जाए तो मौजी कुछ अलग होती है तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक स्वस्त रहे मस्त रहे और नीचर को क्लिन रखे जाए हैं